हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Digital Tyari चैनल पे। मैं श्रेयांश कोठारी दोस्तों लेके आया हूं आप लोगों के लिए SP Bakshi की किताब, जो कि Objective General English है। पिछले कई टाइम से हम लोग इसको सीरीज के रूप में चला रहे हैं और बहुत अच्छा आप लोगों का रिस्पॉन्स मिल रहा है। कोई भी डाउट हो दोस्तों कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करिएगा। अगर बुक की अवेलेबिलिटी आपको चाहिए तो छोटे-छोटे पीडीएफ्स के फॉर्मेट में, जैसे Chapter सेकंड अभी अब चल रहा है हमारा, तो Chapter सेकंड का पूरा पीडीएफ अवेलेबल है। अगर आप लेना चाहें तो यहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। चलिए दोस्तों, बहुत ज्यादा समय नहीं लेता हुआ, Voice पे बहुत अच्छे से क्वेश्चंस कर रहे हैं। एग्जाम के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट Chapter है। और दोस्तों Voice एक ऐसा Chapter है जिसमें एरर्स में भी क्वेश्चंस आते हैं, फिलर्स में भी क्वेश्चंस आते हैं, कन्वर्जन आता है कुछ कुछ एग्जाम में, एएफ कैट और SSC के एग्जाम्स में। इसके साथ साथ बहुत ज्यादा जरूरी दोस्तों अंडरस्टैंडिंग। अगर आपका Voice Chapter क्लियर होगा, पैसिव और एक्टिव के बारे में क्लैरिटी होगी, तो आपको अंडरस्टैंडिंग ऑफ इंग्लिश, क्योंकि इंग्लिश का एक स्ट्रक्चर होता है सेंटेंस का, सेंटेंस के स्ट्रक्चर में मैं दो चीजें मुख्य मानता हूं। एक जो पहला Chapter था इस बुक का टेंसेस, और दूसरा दोस्तों Voice. ये दोनों Chapter के कॉम्बिनेशन से बहुत सारा काम हो जाता है, स्ट्रक्चर ऑफ the sentence जो है वो क्लियर हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हुए दोस्तों, if a preposition और एडवर्ब इज यूज्ड, अब ध्यान से देखिएगा हमारी बात को, उसने बहुत क्लियर लिखा है कि अगर कोई प्रेपोजिशन या कोई एडवर्ब का प्रयोग किया गया है वर्ब के साथ में टू कन्वे स्पेसिफिक मीनिंग, अगर ये स्पेसिफिक मीनिंग कर रहा है। एक चीज हमेशा ध्यान रखिए दोस्तों, कई बार वर्ब प्लस प्रेपोजिशन का जो स्ट्रक्चर है वो कंप्लीट स्ट्रक्चर बनता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे लुक अकेला काम नहीं होता है, लुक के साथ एट लगता है। ठीक उसी प्रकार से लाफ अकेला काम नहीं आता है, एट आता है। लुक एट मिलकर ही आप उसके साथ में ऑब्जेक्ट जोड़ते हैं, लाफ एट मिलकर ही साथ में ऑब्जेक्ट जोड़ते हैं। तो मेरी बात को बहुत गौर से सुनिएगा, बहुत ध्यान समझिएगा कि जब भी आपको इस तरह का स्ट्रक्चर मिले कि आपको एक वर्ब है, वर्ब के बाद एक प्रेपोजिशन है और उससे सेंटेंस कंप्लीट हो रहा है, स्पेसिफिक मीनिंग दे रहा है, तो हमें उसको हमेशा कंबाइन ही रखना है, उसे अलग नहीं कर सकते हैं, उसको शुड नॉट बी रिमूव्ड, हटाया नहीं जाना चाहिए वाइल मेकिंग passive voice. जब भी आप passive voice बनाएं उसे वहां से नहीं हटाएं। ये छोटी-छोटी बातें लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं, ध्यान रखिएगा इन सारी बातों का। चलिए एग्जाम्पल के तौर पे इसने दे रखा है दोस्तों, mothers look after their children. जो मदर्स हैं वो देखभाल करती हैं अपने चिल्ड्रन का। तो यहां पे ध्यान से देखेगा, मुख्य बात कुछ नहीं है। देखिए ऑब्जेक्ट आगे आना ही आना है, सब्जेक्ट पीछे जाना ही जाना है, इसमें तो कोई आपत्ति नहीं। बाय लगाना ही लगाना है। लुक एक वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, लुक की थर्ड फॉर्म लुक्ड आना ही आना है। लेकिन इन सारी बातों में जिस बात को हाईलाइट किया गया है that is look after जो है दोस्तों वो लुक्ड आफ्टर कर दिया गया है। ये बात बहुत छोटी है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में आपके पीछे अगर नहीं पड़ी या आप उसके पीछे नहीं पड़े तो फिर आपके नंबर कम हो जाएंगे, और आप नंबर कम नहीं करना चाहते हैं, इसीलिए आप इस चैनल को देख रहे हैं। बहुत जरूरी बातें मैं बता रहा हूं आप लोगों को। दूसरी चीज देखते हैं दोस्तों, सेम लेवल पे आगे चले हम। You should not, देखो लुक आफ्टर का मतलब तो होता है ध्यान देना, बच्चों पे ध्यान देना, देखभाल करना। लुक डाउन अपॉन, अब ध्यान से देखिएगा, लुक डाउन अपॉन का मतलब क्या होता है? कोई चीज को नीची नजरों से देखना, नीचा दिखाना, कोई चीज के मतलब कोई अगर आपके सामने है जो लेवल में कोई कम है उसको उस दृष्टि से देखना, उसे कहते हैं look down upon. So you should not look upon, look down upon poor. गरीबों को नीची दृष्टि से नहीं देखना चाहिए, नीची नजरों से नहीं देखना चाहिए। इस बात का ध्यान दें, the poor should not be looked down upon. आपने ध्यान से देखा, the poor हम आगे ले आए, should not, should not आपको याद होगा मॉडल प्लस we one का पैसिव बनाते हैं, modal plus be plus V three. So should not be looked, be आ गया, थर्ड फॉर्म आ गया लुक्ड, लुक के साथ डाउन अपॉन, आपकी इच्छा बाय you लगाओ, आपकी इच्छा मत लगाओ, अंडरस्टूड है यहां पे कि हम किसकी बात कर रहे हैं। तो ये हमने दो एग्जांपल्स देखे और एक जो बात समझी कि जहां प्रेपोजिशन, वर्ब प्लस प्रेपोजिशन का स्ट्रक्चर है जो इंपॉर्टेंट है, स्पेसिफिक मीनिंग दे रहा है, उसे रिमूव नहीं करना है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। चलिए क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, what are you listening to. यहां पे क्वेश्चन क्यों आया है? क्योंकि लिसनिंग के साथ टू आया है। इस बात को ध्यान अगर मैं रखूं तो क्वेश्चन कैसे बनाऊंगा, ध्यान से देखेगा क्या चीज है उसकी बात हो रही है, तो यहां पे आ जाएगा what is being listened to, क्योंकि आईएनजी है तो बीइंग आएगा ही आएगा। लिसन का थर्ड फॉर्म लिसन्ड हो जाएगा, टू हमें रखना ही है। अब what is being listen to इतना भी छोड़ सकते हो आप, आपकी इच्छा बाय you लगाओ ना लगाओ, सुपरफ्लुअस है, लगाओ तो अच्छी बात, नहीं लगाओ छोड़ दो। What is being listen to, क्या सुना जा रहा है। देखो सेंटेंस का मीनिंग देखना, what are you listening to, तुम क्या सुन रहे हो। Passive, what is being listen to का मतलब है क्या सुना जा रहा है। एक एक बात को आराम से समझिएगा, मेरी एक एक बात को समझिएगा, लास्ट तक इस वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि एक एक चीज इंपॉर्टेंट दोस्तों। और इसके साथ साथ एक बात जरूर कहना चाहूंगा दोस्तों, Telegram पे हम जरूर हैं, हमारी प्रेजेंस है, नाम वही है दोस्तों, Digital Tyari। स्पेलिंग देखिए, सब्सक्राइब करिए, बहुत रेगुलर वे में कंटेंट हम लोग वहां देते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप करिए, मुझे बताइए कि आप हमारे स्टूडेंट हैं, I am student of Digital Tyari, my name is so and so from X Y Z place, उसके बारे में बताइए। बहुत सारी इंफॉर्मेशन हम आपके साथ शेयर करते हैं समय समय के साथ साथ, नोटिफिकेशन के साथ साथ हम आपको ये भी वहां पे पहुंचा देते हैं। पीडीएफ्स वगैरह कुछ अगर आपको अवेलेबिलिटी चाहिए तो वो आपको मिल जाएगी, ये सारी चीजें। और अगर आप नए यूजर हैं, पहली बार हमारे चैनल पे आए दोस्तों, सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन प्रेस जरूर करिए। चलिए मैं लिए चलता हूं आपको अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिएगा, लॉस्ट बुक। दोस्तों ध्यान से देखिएगा, लॉस्ट बुक आगे आ जाएगा, ये एडजेक्टिव है इस बुक के लिए, द लॉस्ट बुक, इससे शुरुआत करूंगा मैं। इसके बाद क्या है दोस्तों, वर सर्चिंग फॉर, आईएनजी है, कंटिन्यूअस है, वॉज बीइंग सर्च्ड, सेंटेंस बन जाएगा। अब इसके साथ ये फॉर जुड़ा है, इसको मैं छोड़ नहीं सकता। Were was being searched for, अब आपकी इच्छा बाय देम लगाओ, आपकी इच्छा मत लगाओ। The lost book was being searched for by them, understood है, जरूरत नहीं है, हटा भी सकते हैं बाय देम। बाकी सेंटेंस का ग्रामर तो यही बनेगा, पैसिव बनाया हमने। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए, the government can not dispense with computers. तो पैसिव बनाने के लिए क्या हो जाएगा, द कंप्यूटर्स, अब यहां पे है एक मॉडल, और मॉडल का रूल क्या है दोस्तों, modal plus be plus V three, तो सेंटेंस क्या बन जाएगा, computers can not be dispensed with, ये तो विथ तक रहेगा, आगे आपकी इच्छा बाय तो लगाना ही पड़ेगा गवर्नमेंट के द्वारा। सो, इस बार ध्यान रखिएगा, शायद आंसर की मैं कुछ कुछ आगे पीछे है, लेकिन सही आंसर ये है जो आपको भी लगता है, कंप्यूटर्स आगे आ जाएंगे, कैनॉट कैनॉट जैसा ही रहेगा क्योंकि एक मॉडल है, B plus V three dispense हो जाएगा, डिस्पेंस के बाद विद कनेक्टेड रहेगा, किसके द्वारा, गवर्नमेंट के द्वारा। सो, मैंने आपको बहुत इजी स्मूथ मक्खन मलाई की तरह बता दिया किस तरह से आपको इसका प्रयोग करना है। चलिए और आगे बढ़ते हैं दोस्तों। I have never heard of such an incident, accident, तो एन एक्सीडेंट आगे आ जाएगा। मैंने कभी भी इस प्रकार के एक्सीडेंट के बारे में नहीं सुना, तो आप इसको जो पैसिव बनाएंगे, an accident was an accident of such kind, या यूं कहते हैं सच एन एक्सीडेंट, स्टार्टिंग ही ऐसे कर देते हैं हम, such an accident वॉज या हैव आया है तो हम इसको आ, बदल नहीं सकते हैं। हैज नेवर बीन हर्ड, और ये क्यों आया दोस्तों? ऑफ के लिए। ध्यान से देखिएगा मेरी बात को। सच एन एक्सीडेंट को मैंने सब्जेक्ट कहा, आगे आ गया। बाय मी आपकी इच्छा पीछे लगा दो। हैव प्रेजेंट परफेक्ट का है, मैंने हैज लगाया क्योंकि एक्सीडेंट सिंगुलर है। नेवर तो नेवर नॉट की तरह आ गया। हर्ड थर्ड फॉर्म में, थर्ड फॉर्म में रह गया। पैसिव बनाने के लिए बीन लगा दिया। हर्ड के साथ ये ऑफ है, ये जो एक्सरसाइज है उसमें इस ऑफ की बहुत जरूरत है। यहां इंपॉर्टेंट है कि अगर इस वर्ब के साथ ये प्रेपोजिशन आया है वो रहेगा, बाकी सेंटेंस आपके सामने है। सारे नियम वही हैं दोस्तों जो अभी तक हमने फॉलो किए हैं, बस यहां प्रेपोजिशन को स्पेशली ध्यान रखा गया है। All his friends will laugh at him, उसके सारे मित्र उस पर हंसेंगे, फ्यूचर में हंसेंगे। तो यहां पे देखेगा सेंटेंस बन जाएगा he will be laughed at by all his friends. तो यहां मुख्य बात क्या है दोस्तों, लाफ के बाद एट भी आया और बाय भी आया। बहुत सारे विद्यार्थी पूछते हैं सर दोनों प्रीपोजिशन आएंगे क्या? बिल्कुल आएंगे दोस्तों। एट आया है लाफ के लिए और बाय आया है उसके फ्रेंड्स के लिए, दोनों जरूरी हैं, दोनों पास में है, कोई आपत्ति नहीं है। शायद बात मेरी समझ आ गई होगी। टेंस का विशेष ध्यान रखें आप कौन सा टेंस का प्रयोग कर रहे हैं। आगे देखिए आखिरी क्वेश्चन दोस्तों, do not discriminate against the poor. तो यहां पे हम एक हिदायत दे रहे हैं कि ऐसा नहीं करना है तुम्हें, तो सेंटेंस क्या बन जाएगा? The poor, क्योंकि शुरुआत वहीं से होगी। Do not की जगह हम शुड नॉट का प्रयोग करेंगे, ऐसा नहीं होना चाहिए, तो हमने उसको लिया शुड नॉट बी. अब मेनली इंपॉर्टेंट क्या दोस्तों, डिस्क्रिमिनेटेड, थर्ड फॉर्म तो लगाएंगे लगाएंगे। अगेंस्ट, ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों कि अगर यहां एज प्रीपोजिशन अगेंस्ट आया है तो हमारे आंसर में भी उसे आना होगा। ये दोनों चीजें बहुत जरूरी है। यही हमारा इस सेंटेंस का, इस एक्सरसाइज का आखिरी सेंटेंस है। बने रहिए दोस्तों इस चैनल पे, बहुत सारी ऐसी चीजें हम लाने वाले हैं। Thank you.